हेलो स्टूडेंट्स, गुड आफ्टरनून। कैसे हो आप सभी? देखिए स्टूडेंट्स, अपना जो टॉपिक चल रहा था मानव का जनन तंत्र, जो 28 नंबर चैप्टर है, मानव का जनन तंत्र। और ये जो भाग है इसके अंदर हमने क्या पढ़ लिया था, आपको मैंने बताया था कि जो मानव जनन तंत्र है वो दो भागों से मिलकर बना होता है, नर जनन तंत्र और मादा जनन तंत्र। जिसमें सबसे पहले हमने नर जनन तंत्र के बारे में देखा था कि कौन कौन सी संरचना होती है। मुख्य नर जनन अंग होता है वृषण, और सहायक जनन अंग कौन कौन से होते हैं, सहायक जनन अंग होते हैं ये आपके शुक्रवाहिनी, अधिवृषण, शुक्राशय, प्रोस्टेट ग्रंथि, बल्बोयूरेथ्रल ग्रंथि, काउपर ग्रंथि, वो सब हमने देखी थी नर जनन तंत्र में। फिर हमने स्टार्ट किया था मादा जनन तंत्र। मादा जनन अंग मुख्य रूप से कौन सा होता है, अंडाशय, जिसके द्वारा अंडाणुओं का निर्माण किया जाता है। और उसके अलावा अंडाशय के बाद जो सहायक जनन अंग होते हैं उनमें सहायक जनन अंग में होंगे आपके अंडवाहिनियां दो, जो हमने पिछली क्लास में पढ़ी थी। और उसके अलावा गर्भाशय, गर्भाशय के जो अगला संकरा भाग है वो गर्भाशय ग्रीवा, उसके पश्चात योनि, और सबसे जो बाह्य मादा जनन अंग का बाहरी भाग होता है उसको बोला जाता है वल्वा। ठीक है, अब हम स्टडी स्टार्ट करते हैं आज वल्वा या भग को। भग या वल्वा किसे बोला जाता है? मादा जनन अंग का जो बाह्य भाग होता है उसे क्या बोलेंगे? वल्वा। मादा जननांग का बाह्य भाग। ठीक है, तो इस टॉपिक को नोट कर लीजिए आप, और अभी हम सभी भागों को विस्तार से पढ़ते हैं। ठीक है, अब भी ये जो भग है वो अलग-अलग भागों से मिलकर बना होता है। तो देखिए, तो जो मादा जनन अंग का, जो मादा जनन अंग के सारे बाह्य भाग दिखाई देते हैं उनको क्या बोला जाता है? उनको बोला जाता है वग या वल्वा। और वो किन किन भागों से मिलकर बने होते हैं? प्यूबिस मुंड, वृहद भगोष्ठ, लघु भगोष्ठ, भग सेफ, इन सब भागों से मिलकर बने होते हैं। तो इनके क्या क्या पॉइंट होते हैं वो हम नोट करेंगे अभी। तो पहले आप इनको एक साथ कर लीजिए नोट और फिर हम एक एक करके इनको देखते हैं। ठीक है, इन सब भागों को पढ़ेंगे। इसमें एक भाग और है, देखिए प्रघ्राण। तो देखिए इन भागों के ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको एक एक पॉइंट ध्यान रखना है। जो प्यूबिस मुंड होता है वो वसा ऊतक का बना होता है, वसा ऊतक स्तर का बना, वसा ऊतक से बना उभरा हुआ भाग। जो भग या वल्वा है उसका जो ऊपरी बाहरी भाग वसा ऊतक से बना हुआ होता है उसको क्या बोलेंगे? प्यूबिस मुंड। फिर वृहद भगोष्ठ और लघु भगोष्ठ होते हैं, वो क्या होता है? दोनों अंतर्वलन होते हैं जो प्यूबिस मुंड के नीचे पाए जाते हैं। तो ये दोनों प्यूबिस मुंड के नीचे उपस्थित अंतर्वलन, यानी अंतर की तरफ, अंदर की तरफ उनका वलन होता है। प्यूबिस मुंड की, प्यूबिस मुंड से नीचे उपस्थित अंतर्वलन। उसके बाद आता है भग सेफ। देखिए स्टूडेंट, इसका पॉइंट एक इंपॉर्टेंट है कि जिस प्रकार नर जनन अंग के अंदर बाह्य भाग सीसन होता है तो उसके समान ये भग सेप वाली संरचना काम करती है। ये उसका क्या होता है? समजात अंग होता है और ये बहुत ज्यादा संवेदी होता है। जिस प्रकार नर जनन अंग के अंदर पेनिस सीसन होता है वो संवेदी होता है, सेंसरी ऑर्गन होता है, उसी प्रकार मादा के अंदर जो भग सेफ है वो क्या होता है? संवेदी अंग होता है। तो संवेदी संरचना। और दूसरा पॉइंट इसमें क्या ध्यान रखना है? नर के सीसन के समजात अंग।
देखिए स्टूडेंट्स, आपने नाम सुना हो तो एक होता है समजात अंग और एक होता है समवर्ती अंग। वे अंग जिनकी संरचना एक समान होती है उनको समजात अंग बोला जाता है, और वे संरचनाएँ जिनके कार्य एक समान होते हैं उनको समवर्ती बोला जाता है। तो ये भग शेप होता है, इसकी साइज दोनों की चेंज हो सकती है लेकिन दोनों की संरचना लगभग मिलती जुलती है, इसलिए भग शेप को जो नर के सीसन का क्या बोला जाता है, समजात अंग बोला जाता है, और ये एक प्रकार की संवेदी संरचना है। फिर आता है प्रगाण। प्रगाण क्या होता है कि जो प्यूबिस मुंड के नीचे जो खांच के रूप में जो भाग होता है उसको क्या बोला जाता है, प्रगाण, जिसमें के अंदर योनि मार्ग है वो खुलता है। तो ये आपके भग के जो भाग है इसको नोट कर लीजिए।
तो देखिए स्टूडेंट्स, ये भाग थे। उसके अलावा जो नर जनन मादा जनन तंत्र है उसके अंदर एक ग्रंथि भी पाई जाती है जिसको बार्थोलिन ग्रंथि बोला जाता है, और वो ग्रंथि इस वृहद भगोष्ठ पर पाई जाती है और उस ग्रंथि के द्वारा एक क्षारीय और स्नेहक चिकने पदार्थ का स्राव होता है जो क्या काम करता है, भग को चिकना रखने का काम करता है और लैंगिक व्यवहार में उत्तेजना के लिए भी कार्य करता है। तो देखिए बार्थोलिन ग्रंथियां आपको पूछा जा सकता है ग्रंथियों के बारे में। इसमें देखिए स्टूडेंट्स आपके क्वेश्चन क्या आ सकता है कि बताइए बार्थोलिन ग्रंथियां किन के अंदर पाई जाती है, नर या मादा में। तो ध्यान रखना मादा के अंदर बार्थोलिन ग्रंथियां होती है, जबकि नर के अंदर होती है काउपर ग्रंथियां, बल्बो यूरेथ्रल ग्रंथियां, प्रोस्टेट ग्रंथियां। तो वो ग्रंथियां होगी नर के अंदर और मादा के अंदर कौन सी होती है, बार्थोलिन ग्रंथियां। ये कहां पर उपस्थित रहती है, वृहद भगोष्ठ वाले क्षेत्र में उपस्थित, वृहद भगोष्ठ वाले भाग पर स्थित इन ग्रंथियों के द्वारा क्षारीय स्नेहक का निर्माण किया जाता है। इन ग्रंथियों का स्राव भग क्षेत्र को चिकना रखता है तथा परस्पर लैंगिक व्यवहार के प्रति उत्तेजना उत्पन्न करता है। ठीक है, तो बार्थोलिन ग्रंथियों को नोट कर लीजिए।
देखिए स्टूडेंट्स, ये आपके सहायक जनन अंग में बार्थोलिन ग्रंथियां भाग था। अब एक लास्ट बचता है मादा के सहायक जनन अंग में, जिसको बोलेंगे स्तन। ठीक है, तो देखिए स्तन या स्तन ग्रंथियां, ये जो स्तन ग्रंथियां होती है नर में भी पाई जाती है, मादा में भी पाई जाती है, लेकिन नर के अंदर ये निष्क्रिय रहती है और मादा के अंदर ये सक्रिय रहती है, यानी सक्रिय स्तन ग्रंथियां किसका गुण है? मादा का। जबकि इस अगर सिर्फ स्तन ग्रंथियां बोलोगे मेमोरी ग्लैंड तो वो नर में भी होती है, लेकिन नर के अंदर वो सक्रिय नहीं रहती है, दुग्ध का निर्माण नहीं कर सकती। लेकिन जो मादा के अंदर स्तन ग्रंथियां होती है वो सक्रिय होती है, जो दूध का निर्माण करती है, जिससे शिशु का पोषण किया जाता है। तो इसमें पहला पॉइंट लिखना, मादा में उपस्थित, मादा में एक जोड़ी स्तन उपस्थित जिनमें स्तन ग्रंथियां पाई जाती है। जो स्तन ग्रंथियां होती है इनके अंदर कई पालियां पाई जाती है और पालियों के अंदर दूध उत्पन्न करने वाली कोशिकाएं होती है। तो देखिए स्तन ग्रंथियों में कई पालियां पाई जाती है जिनमें दुग्ध ग्रंथियां उपस्थित रहती है जो दुग्ध का निर्माण करती है। ठीक है, अब देखिए जो ये दूध का निर्माण होता है, इस दूध का काम क्या होता है? शिशु को पोषण प्रदान करना। तो स्तन ग्रंथियों द्वारा निर्मित या दुग्ध ग्रंथियों द्वारा निर्मित दुग्ध का कार्य है शिशु को पोषण प्रदान करना, शिशु को पोषण प्रदान करना। ठीक है, ये पॉइंट नोट कर लीजिए। अब देखिए स्टूडेंट्स, जो ये स्तन ग्रंथियां कार्य करती है तो इन पर चार प्रकार के हार्मोन काम करते हैं। देखिए स्तन ग्रंथियों पर कार्य करने वाले हार्मोन। चार प्रकार के हार्मोन है, एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन, ऑक्सीटोसिन और प्रोलेक्टिन। देखिए, जो एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन कहाँ से स्रावित होता है, या तो याद हो आपको, तो हमने जब अंडाशय पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था कि अंडाशय में जो ग्राफियन पुटिका होती है, जो ग्राफियन पुटक होता है, सबसे विकसित पुटक, वो क्या करता है, फटकर अंडाणु को रिलीज कर देता है। और जो ग्राफियन पुटक है उसके अंदर से कार्पस ल्यूटियम नामक पीली संरचना बनती है, जो दो प्रकार के हार्मोन का निर्माण करती है। कौन सा? एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन। तो उस टाइम भी मैंने आपको बताया था कि एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन का अगर आपको स्थान पूछे, उत्पत्ति स्थल पूछे कि इनका निर्माण कहाँ से होता है, तो अपन को आंसर क्या देना है? अंडाशय। यानी ये दोनों अंडाशय द्वारा स्रावित, अंडाशय द्वारा स्रावित या निर्मित। और इनका काम क्या है? ये दोनों हार्मोन क्या काम करेंगे? स्तन ग्रंथियों के वृद्धि और विकास को प्रेरित करते हैं। स्तन ग्रंथियों का विकास, विकास व वृद्धि, ठीक है। फिर है ऑक्सीटोसिन। इस हार्मोन का निर्माण तो हाइपोथैलेमस के द्वारा किया जाता है, लेकिन यह स्रावित किसके द्वारा होता है? पीयूष ग्रंथि के द्वारा स्रावित होता है। यानी हाइपोथैलेमस ऑक्सीटोसिन हार्मोन को निर्मित करके पश्च पीयूष ग्रंथि में डाल देता है, और फिर जब शरीर को रिक्वायरमेंट होती है इस हार्मोन की, तो पीयूष ग्रंथि इसको स्रावित करती जाती है। ये हार्मोन है वो स्तन ग्रंथियों से दूध निकालने को प्रेरित करता है, इसलिए इसको दुग्ध स्रावण हार्मोन भी बोलते हैं। और उसके अलावा मैंने बताया था कि ये हार्मोन गर्भाशय की भित्तियों में संकुचन करवाता है प्रसव के समय, जिसके कारण प्रसव पीड़ा उत्पन्न होती है, इसलिए इसको प्रसव पीड़ा हार्मोन भी बोला जाता है। अगला है प्रोलैक्टिन। ये अग्र पीयूष ग्रंथि के द्वारा स्रावित होता है और स्तन ग्रंथियों द्वारा दूध निर्माण करने के लिए ये क्या करता है? स्तन ग्रंथियों को प्रेरित करता है। तो ऑक्सीटोसिन में पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित, लेकिन निर्मित कौन करता है? हाइपोथैलेमस।
और इसका कार्य है स्तन ग्रंथियों से दुग्ध स्राव को प्रेरित करना, दुग्ध स्राव का प्रेरण। और फिर है प्रोलैक्टिन, अग्र पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित, और ये क्या काम करता है? स्तन ग्रंथियों में दुग्ध निर्माण को प्रेरित करना। ये तो दुग्ध के स्राव को प्रेरित करेगा, यानी दूध को बनने के लिए प्रोलैक्टिन स्रावित कर, रिली प्रेरित करेगा, और जब वो दूध बन गया तो उसको बाहर निकालने के लिए प्रेरित कौन करेगा? ऑक्सीटोसिन। स्तन ग्रंथियों द्वारा दुग्ध निर्माण का प्रेरण। देखिए स्टूडेंट्स, आपने देखा होगा कि बच्चे के जन्म के 24 घंटे के बाद जो माँ के स्तनों से दूध आने लगता है, इसका कारण क्या है? ऑक्सीटोसिन हार्मोन। क्योंकि पहले तो ये गर्भाशय पर लगा हुआ है, गर्भाशय को क्या करता है? संकुचित करता है, प्रेरित करता है, जिसके कारण प्रसव हो जाता है। तो ऑक्सीटोसिन पहले वहां पर काम करता है और फिर ये काम करता है स्तन ग्रंथियों पर और उनको उनसे दूध निकाल निकालने के लिए प्रेरित करता है। तो इतने समय में ये जब गर्भाशय के काम को कंप्लीट करके स्तन ग्रंथियों पर काम करता है, उसके प्रोसेस को पूरा करता है, तब तक लगभग 24 घंटे का समय लग जाता है। यही कारण है कि बच्चे के जन्म के तुरंत बाद मां के स्तनों से दूध नहीं आता है, 24 घंटे के भीतर है वो आ जाता है, क्योंकि कौन प्रेरित करता है? Oxytocin hormone. तो ध्यान रखना, स्तन ग्रंथियां दूध का निर्माण करेगी, इसके लिए प्रेरित कौन करेगा? प्रोलैक्टिन। लेकिन स्तनों से दूध निकालने के लिए प्रेरित कौन करेगा? ऑक्सीटोसिन। आपने सुना होगा जो पशुओं के अंदर भी ऑक्सीटोसिन के इंजेक्शन लगाए जाते हैं, क्योंकि ये क्या करता है, उनकी दूध की क्षमता को ज़्यादा बढ़ा देता है। लेकिन आजकल इस इंजेक्शन पर बैन लग गया है, क्योंकि इससे पशुओं की खुद की जो क्षमता है दूध उत्पन्न करने की, वो है वो समाप्त होने लगी है, इसलिए इस इंजेक्शन पर बैन लगा दिया गया है। तो नोट कर लीजिए, स्तन ग्रंथियों और उनके जो उन पर काम करने वाले हार्मोन का निर्माण और कार्य।
तो स्टूडेंट्स ये हमने हार्मोन और ग्रंथि के बारे में देखा। अब हम जो इसके साथ ही मेनली जो आपके नर जनन तंत्र और मादा जनन तंत्र वाला टॉपिक है वो कंप्लीट होता है, और उसके साथ एक जो आपके टेबल दी हुई है वो मैं डिस्कस कर रही हूँ कि जब नर और मादा के अंदर यौनारंभ शुरू होता है, किशोरावस्था प्रारंभ होती है, तो उस समय उनके शरीर के अंदर क्या-क्या चेंजेज आते हैं। तो देखिए, यौनारंभ के समय शरीर में होने वाले परिवर्तन नर में क्या होंगे और मादा में क्या होंगे। देखिए, सीसन, वृषण, वृषण कोश के आकार में वृद्धि, जबकि मादा में क्या होंगे? अंडवाहिनी, गर्भाशय, भगशेफ के आकार में वृद्धि। यानी जो मुख्य लैंगिक अंग और सहायक लैंगिक अंग है उनके आकार में है वो साइज है वो इंक्रीज होने लगती है, आकार में वृद्धि होने लगती है। उसके अलावा शरीर पर बालों की वृद्धि किसमें? नर में, जैसे दाढ़ी मूछ का आना, लेकिन, अ, मादा के अंदर ये इस प्रकार का नहीं होता, यानी शरीर पर बालों की कमी। उसके अलावा नर के जो हार्मोन होते हैं वो कौन-कौन से हैं? मुख्य रूप से टेस्टोस्टेरोन है, वो नर लैंगिक हार्मोन कहलाता है। इस हार्मोन का, अ, निर्माण भी होने लगता है, टेस्टोस्टेरोन क्या के निर्माण में वृद्धि। जबकि मादा के अंदर, अ, मादा हार्मोन कौन से होते हैं? एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन। एस्ट्रोजन तथा प्रोजेस्टेरोन हार्मोन के निर्माण में वृद्धि। नेक्स्ट पॉइंट, आवाज का भारी होना, नर में आवाज का भारी होना, जबकि मादा के अंदर आवाज का पतला और मधुर होना, आवाज का पतला और मधुर होना। शुक्र जनन का प्रारंभ, यानी वृषण में स्पर्म बनना स्टार्ट हो जाते हैं, जबकि इनके अंदर आर्तव चक्र का प्रारंभ, मेंस्ट्रुअल साइकिल, आर्तव चक्र का प्रारंभ। तो इस प्रकार कई लक्षण होते हैं जो नर और मादा के अंदर यौवनारंभ के समय बन जाते हैं। तो इस पॉइंट्स को नोट कर लीजिए।
तो देखिए स्टूडेंट्स, ये टेबल थी जिसके अंदर अपन ने नर और मादा के जो यौनारंभ के समय शरीर में चेंजेज होते हैं उनके बारे में पढ़ा। और इसके साथ ही अपना जो ये टॉपिक था मादा जन, जो जनन तंत्र मानव के अंदर, जिसके अंदर हमने नर जनन तंत्र और मादा जनन तंत्र के बारे में अलग अलग स्टडी की। मुख्य नर जनन अंग थे वृषण, उनकी संरचना, उनके कार्य के बारे में पढ़ा। मुख्य नर मादा जनन अंग थे जो अंडाशय उनके कार्य, उनके संरचना के बारे में पढ़ा और उसके बाद हमने सहायक जनन अंग पढ़े। तो दोनों को बिल्कुल आप कंपैरिजन करके पढ़िए, क्योंकि कुछ अंगों के बारे में आपके क्वेश्चन से कंफ्यूजन हो सकती है कि निम्न में से कौन सा नर सहायक जनन अंग है, कौन सा मादा सहायक जनन अंग है। तो ध्यान रखना, नर का मुख्य जनन अंग है वृषण या टेस्टिस और मादा का मुख्य जनन अंग है अंडाशय या ओवेरी। उसके अलावा नर के सहायक जनन अंग है अधिवृषण, शुक्रवाहिनी, शुक्राशय, प्रोस्टेट ग्रंथि, काउपर ग्रंथि या उनको बल्बो यूरेथ्रल ग्रंथि भी बोला जाता है, प्रोस्टेट ग्रंथि, वो सभी। और मादा जनन में सहायक अंग है अंडवाहिनी, गर्भाशय, योनि, भगशेफ, ये वल्वा वाला भाग, उसके अलावा बार्थोलिन ग्रंथियां, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्तन ग्रंथियां, वो सब किसके लक्षण है, मादा के। तो ये हमने पूरा विस्तार से चैप्टर को स्टडी कर लिया, बिल्कुल समझ समझ के पढ़िए और बिल्कुल कंटिन्यू अपनी तैयारी को रखिए। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you so much.